हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे balrampur chini की। बोला जाता है कि चीनी सेहत के लिए अच्छी नहीं होती है, बट इस टाइम चीनी के शेयर ही आपके पोर्टफोलियो की सेहत को अच्छा रख रहे हैं। तो बात करते हैं balrampur chini की। कितने भी चीनी के शेयर हैं सभी अपने लाइफ टाइम हाई के आसपास काम कर रहे हैं, 52 वीक हाई के आसपास काम कर रहे हैं। जबकि निफ्टी की बात करें तो अभी जो निफ्टी है आप देखेंगे अठारह हज़ार छः सौ चार का 52 वीक हाई था और अभी छः सोलह हज़ार छः सौ तीस, ऑलमोस्ट दो हज़ार पॉइंट अपने 52 वीक हाई से नीचे काम करता हुआ नजर आ रहा है। बात करते हैं balrampur chini की। तो balrampur chini जो आप देख सकते हैं 8.54% की जो राइज था, एक अच्छा स्पाइक था उसके अंदर देखने को मिला और पूरा दिन आप देख सकते हैं इस टाइप से शेयर ने काम किया है। 487 के ऊपर बंद हुआ 38 रुपीज़ के राइज के साथ। अगर जैसे मैंने आपको बताया कि जो इसका 52 वीक हाई है 491.30 का है और 52 वीक लो देखेंगे 190 का है, तो यहाँ से ऑलमोस्ट शेयर जो है डेढ़ दो गुना के आसपास काम करता हुआ नजर आ रहा है। इसके बाद बात करें 52 वीक हाई, जो लास्ट सेशन था उसके अंदर इसने 52 वीक हाई लगाया है, तो लाइफ टाइम हाई के आसपास, जबकि निफ्टी अपने लाइफ टाइम हाई से 2000 पॉइंट नीचे काम कर रहा है, जबकि शुगर के shares Balrampur chini strong candidate जो है ऊपर काम करते हुए नजर आ रहा है। इसके बाद बात करते हैं फंडामेंटल्स कैसे हैं, कहाँ इसे लेना चाहिए, लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, जैसे शुगर के शेयर्स हैं, क्या आने वाले टाइम में इनका स्कोप हो सकता है, क्या फंडामेंटल, क्या टर्न अराउंड स्टोरी हो सकती है और स्पेशली इस शेयर्स को किस लेवल पे खरीदना चाहिए अगर खरीदना है, पोर्टफोलियो में रखना है तो। तो बात करते हैं, ये तीन सेगमेंट्स में काम करते हैं। सबसे मेन है शुगर बिजनेस जो 82% के आसपास इनका आता है, दूसरा है डिस्टिलरी बिजनेस जिससे 10% के आसपास के रेवेन्यू जाते हैं, और तीसरा है कोजेन पावर यानी पावर जनरेशन का जो है वो 8% के आसपास का बिजनेस ये आता है। तो मेन है इनका शुगर का, सेकंड डिस्टिलरी एंड थर्ड है कोजेन पावर का। तो इनकी कैपेसिटीज क्या हैं आप देख सकते हैं, कैपेसिटीज हैं इनकी जो दस प्लांट्स हैं इनके, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं ईस्ट एंड सेंट्रल यूपी में, और छिहत्तर हज़ार पाँच सौ ton of cane per day जो है क्रशिंग करते हैं ये। तो ये है शुगर कैपेसिटी। एंड सेकंड आप देखेंगे चार इनके डिस्टिलरी यूनिट्स हैं operated at capacity of 520 kilo litre per day, और तीसरा है 170 मेगावाट के साथ में 8 को जेन पावर यूनिट्स हैं इनके। इसके, इसके साथ आप देखेंगे कि जो ये 37% ही जो पावर है अपने लिए यूज करते हैं, बाकी रेस्ट ऑफ the जो है स्टेट इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड के साथ इनकी कनेक्टिविटी है 63% के लिए, जहां से इनको इनकम होती हुई नजर आती है। इसके बाद अगर देखें इन्होंने जो बाईबैक्स किए हैं अभी तक वो 4 बाईबैक्स किए हैं और काफ़ी सक्सेसफुल रहे हैं। अगर बात करें इसके मार्केट कैप की तो मार्केट कैप है लगभग 10,000 करोड़ के आसपास का, 9944 देख सकते हैं आप। 52 वीक हाई पे काम करता हुआ नजर आ रहा है, लो 190 के आसपास का है। बुक वैल्यू देखेंगे तो 126 की है, प्राइस टू बुक वैल्यू देखेंगे तो 3.88, अभी भी ज़्यादा महंगा नहीं हुआ है शेयर। इंडस्ट्री पी देखेंगे तो 15.9 की है, जबकि स्टॉक जो काम कर रहा है 21 के आसपास काम कर रहा है, तो ये भी आपको एक रेंज के अंदर दिखाई देगी। ईपीएस 22 की है। डेट जो देखेंगे 307 करोड़ के आसपास का, डेट टू इक्विटी देखेंगे मैनेजेबल है, 0.12 के आसपास ही है, काफ़ी अच्छी है। और R O C R O E देखेंगे तो शुगर कंपनीज में ऐसी दिखाई नहीं देती है, पर ये आने वाले टाइम में और भी इंप्रूव होगी, जैसे जैसे रिजल्ट्स इंप्रूव होंगे, मार्जिन इंप्रूव होंगे। तो आर ओ सी देखेंगे 16.5% का है, आर ओ ई देखेंगे तो 18.8 का है। तो सभी पैरामीटर्स जो है इनके अच्छे लग रहे हैं। कोई भी जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो प्लज नहीं है, 0% प्लजिंग है, ये और भी अच्छी चीज़ है। इसके बाद अगर बात करें जो शेयर है वो अपने 50 डी एम ए यानी चार सौ दस रुपये से ऊपर है, 200 डी एम ए 353 के आसपास का, उससे भी काफ़ी ऊपर काम करता हुआ नजर आ रहा है, यानी एक अप ट्रेंड के अंदर शेयर्स बिल्कुल नजर आ रहा है, दोनों ही जो मूविंग एवरेज है उनसे ऊपर है। इसके बाद अगर हम बात करें क्वार्टरली रिजल्ट्स के ऊपर, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स में देखेंगे कि जो इनके प्रॉफिट्स हैं वो रिड्यूस जरूर हुए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं 77, then 83 और 64। बट अगर लास्ट ईयर से देखें, जो दिसंबर 2020 के रिजल्ट थे वो 27 करोड़ के आसपास थे और वहाँ से अच्छा इंप्रूवमेंट है 64 के आसपास का। मार्च क्वार्टर का जो रिजल्ट होता है इनका, आप देखेंगे मार्च क्वार्टर का रिजल्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहता है। जो आने वाला मार्च क्वार्टर का रिजल्ट है क्वार्टर फोर, वो स्ट्रॉन्ग रहने की उम्मीद है। मार्च 2021 के रिजल्ट देखिए 236 करोड़ के आसपास के थे। उससे पहले देखेंगे मार्च 2020 के 41 करोड़ के आसपास के यहाँ पर भी दिखाई दिए, आप देख सकते हैं टू फोर्टी वन के आसपास। उससे पहले देखेंगे मार्च 2019 के, वो भी 288 के आसपास से, यानी मार्च क्वार्टर जो है इनका काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहता है और इस मार्च क्वार्टर में भी इनके काफ़ी अच्छी गाइडेंस है और अच्छे रिजल्ट्स आने की उम्मीद है। आप देखेंगे कि यहाँ पर भी जो इंप्रूवमेंट है ओपीएम परसेंटेज में, वो 14% के आसपास 2020 में काम कर रहे थे। मार्च 2021 में देखिए 15% के आसपास काम कर रहे हैं, उससे पहले ये 10% के आसपास भी काम कर रहे थे। और ओपीएम जो परसेंटेज है वो काफ़ी मेन मैटर करती है किसी भी कंपनी के लिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स भी जो मार्च 2020-21 का क्लोज किया था वो ऊपर ही था, टीटीएम भी 701 उसके आसपास ही काम करता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें हम इनके रिजर्व्स की, तो रिजर्व्स देखेंगे यहाँ पर पच्चीस सौ इकतालीस करोड़ के आसपास के रिजर्व्स हैं और डेट जो है रिड्यूस होती हुई नजर आ रही है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। आप देखेंगे जो सत्रह सौ चौंतीस करोड़ के आसपास की डेट थी, फिर चौदह सौ करोड़ के आसपास, फिर बारह सौ करोड़ के आसपास और अभी जो है तीन सौ सात करोड़ के आसपास की डेट रह गई है। यानी डेट अगर रिड्यूस होती है तो इंटरेस्ट बर्डन रिड्यूस होगी और इंटरेस्ट बर्डन अगर रिड्यूस होती है तो प्रॉफिट्स बढ़ते हुए नजर आएंगे। अगर आप देखेंगे अदर एसेट्स जो इनके हैं, कैश इक्विवेलेंट देखेंगे तो तीन सौ एक करोड़ का कैश इक्विवेलेंट है जो कि पाँच करोड़ तीन करोड़ के आसपास हुआ करता था, बट अब तीन सौ एक करोड़ का है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसके बाद डेटर डेज देखेंगे तो जो 38 के आसपास पहुंच गए थे, अभी अगेन 18 और 19 के आसपास पहुंचते हुए नजर आ रहे हैं। मतलब इनका जो सर्विसेज या प्रोडक्ट्स बेचते हैं उनका जो पैसा इनको रिटर्न मिलता है वो 18-19 दिन की एवरेज में मिल जाता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि प्रमोटर की होल्डिंग जो है वो बढ़ते हुए नजर आएगी। एक परसेंट के आसपास इन्होंने अपना स्टेक यहाँ पर बढ़ाया, 41.40 से 42.42 के आसपास हुआ है। अगर बात करें एफआई की, यहाँ पर थोड़ा सा स्टेक जो है इन्होंने रिड्यूस किया है 20.89 से 19.10। बट अगर आप देखें डीआई की होल्डिंग 15.19 से 16.79 के आसपास हुई है, इंक्रीज हुई है। पब्लिक के पास लगभग इक्कीस बाईस परसेंट के आसपास का, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी काफ़ी अच्छा इसके अंदर नजर आता है। इसके बाद बात करें जो वन वीक का रिटर्न देखेंगे आप, जैसे मैंने बताया निफ्टी काफ़ी ऊपर से गिरा हुआ है और चाहे वो बैंकिंग हो, फार्मा हो, एफएमसीजी हो, सभी ही शेयर्स, सभी सेक्टर्स नीचे हैं। बट sugar Sector देखिए थ्री इयर्स में भी टू सिक्सटी फोर परसेंट के रिटर्न्स, वन ईयर में वन ट्वेंटी परसेंट के return, year to date thirty two, three month के फोर्टी फाइव, वन मंथ के फोर्टीन, वन वीक के भी फिफ्टीन परसेंट के रिटर्न्स हैं, काफ़ी इंप्रेसिव रिटर्न्स हैं। इसके बाद देखिए जो डिलीवरी परसेंटेज एक इशू जरूर है इसका, वन करोड़ के आसपास जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन था उसमें वॉल्यूम्स थे, बट जो डिलीवरी थी वो फोर्टीन पॉइंट फोर सिक्स परसेंट के आसपास ही थी। अगर उसे पिछले सेशन की बात करें तो फिफ्टीन परसेंट के आसपास की थी। वन वीक की एवरेज देखें तो फिफ्टीन परसेंट है और वन मंथ की भी देखेंगे तो फिफ्टीन सिक्सटीन परसेंट के आसपास की डिलीवरी है। मतलब डिलीवरी परसेंटेज एक कंसर्न जरूर है कि डिलीवरी ज़्यादा नहीं जा रही है। इसके बाद देखें ब्रोकरेज की रडार पर जो स्टॉक है तो किस टाइप के टारगेट्स दिए गए हैं आप देखेंगे यहाँ पर 4 फरवरी को आईसीआईसीआई डायरेक्ट की तरफ से जब शेयर जो है था 438 के आसपास चल रहा था तो 600 के टारगेट दिए गए थे। आईसीआईसीआई डायरेक्ट के उससे पहले जो टारगेट थे नवंबर में उन्होंने 500 के टारगेट दिए थे, उसको रिवाइज किया है फरवरी में और 600 तक इसको लेके गए हैं कि जैसे ये 600 तक भी शेयर पहुंचता हुआ नजर आ सकता है। इसके बाद बात करते हैं कि sugar Sector जो है किस टाइप से एक ट्रांसफॉर्म कर रहा है, पूरा क्लीन एनर्जी ग्रीन एनर्जी का जो पूरा ड्राइव चल रहा है उसके अंदर जो इथेनॉल है वो जो गवर्नमेंट की तरफ से ब्लेंडिंग इथेनॉल ब्लेंडिंग को परमिशन मिली है 20%, तो उससे जो सी ए जी आर है 2022 से लेकर 2030 तक के वो 15% के आसपास के सी ए जी आर यहाँ से निकलते हुए नजर आते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा है sugar Sector के लिए और जो इनके मार्जिन थे वो यहाँ से इंप्रूव होते हुए नजर आ सकते हैं, प्रॉफिटेबिलिटी इंप्रूव होती हुई नजर आ सकती है, जो वर्किंग कैपिटल है वो रिड्यूस होती हुई नजर आ सकती है, आर ओ सी ई और आर ओ ई वो काफ़ी ज़्यादा जो है री रेट हो सकता है और काफ़ी इंप्रूवमेंट उसके अंदर भी होता हुआ नजर आ सकता है। तो रिन्यूएबल एनर्जी का जो है, जो इंडिया की शिफ्ट है रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर वो फास्टर देन एवर होगा और ये ट्रांसफॉर्म जो होगा शुगर इंडस्ट्री के लिए भी होगा, री रेट होते हुए ये शेयर्स जो है नजर आएंगे। इसके बाद हम बात करते हैं टेक्निकल पैरामीटर के ऊपर। तो टेक्निकल पैरामीटर में देखेंगे जो मूविंग एवरेजेज हैं वो आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं, जो मूविंग एवरेज है कि फोर्टीन जो है बाई की तरफ इंडिकेट कर रही हैं, यानी इसे स्ट्रॉन्ग बाई करके चलना चाहिए। वन न्यूट्रल है, जीरो सेल की तरफ इंडिकेट कर रही हैं। अगर ऑसिलेटर्स को देखें तो दो बाई हैं, नौ न्यूट्रल है, जीरो सेल है, यहाँ पर भी बाई की तरफ इंडिकेट किया गया है। अगर दोनों को समराइज किया जाए और आप देखेंगे स्ट्रॉन्ग बाई की तरफ इंडिकेट किया जा रहा है, सोलह बाई हैं, दस न्यूट्रल हैं, जीरो सेल हैं, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट जो बनता है बाय करने का। बट किस लेवल पर बाय करना है, क्या इसके टारगेट्स बनते हैं, क्या रिस्क रिवार्ड रेशो बनता है, चार्ट के ऊपर नजर डालते हैं। ये मैंने बल, Balrampur chini का वनडे का चार्ट लगा रखा, आप देख सकते हैं वनडे का चार्ट है और यहाँ पर स्टॉक जो है काम करता हुआ नजर आ रहा है। बट आपको अगर मैं मंथली चार्ट इसका दिखाऊं और आप देखेंगे कि इस स्टॉक ने जो है दो हज़ार पाँच से लेके दो हज़ार पाँच से लेके लगभग दो हज़ार अब देखेंगे यहाँ तक 2021 तक एक रेंज के अंदर ही काम किया था और वो रेंज थी देखिए इस रेंज के अंदर लोअर लेवल के ऊपर और अपर लेवल 200 को ये क्रॉस नहीं कर पाया था। कितने साल का ब्रेकआउट इसने दिया है और इस टाइप के जो ब्रेकआउट्स होते हैं वो स्टॉक डबल पे नहीं रुकते हैं, काफ़ी ऊपर तक जाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये काम कर रहा था, अगेन यहाँ तक स्टॉक आया, यहाँ पर आया, फिर यहाँ पर, और उसके बाद नीचे के लेवल देखिए यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ हर बार नजर आया। तो जब इसने इस लेवल को ब्रेकआउट दिया है, इस लेवल को ब्रेकआउट दिया है लगभग दो सौ के आसपास, तो आप देखिए क्या मोमेंटम इसके अंदर बना है। जो मल्टी ईयर्स के ब्रेकआउट्स होते हैं उसके अंदर शेयर चार पाँच गुना भी होते हुए नजर आते हैं। तो इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर अगेन जो है स्टॉक ने कंसोलिडेट किया था और यहाँ पर अगेन इस कैंडल के साथ जो है ब्रेकआउट दिया है। तो यहाँ से स्टॉक जो है पाँच सौ साठ, पाँच सौ सत्तर के टारगेट्स को अचीव कर सकता है। बट जो पहले जिन्होंने खरीद रखा है वो इसके अंदर पाँच सौ साठ, पाँच सौ सत्तर तक बने रह सकते हैं। बट फ्रेश बाय इसके अंदर नहीं करना चाहिए क्योंकि जो इस टाइप की रैली होती है वो कहीं फंसाने वाली होती है। तो आप देखेंगे काफ़ी पहले ही रैली इसके अंदर आ चुकी है। तो आपको फ्रेश एंट्री जो करनी है वो जब भी कोई ये रिट्रेसमेंट देता है इस लेवल के ऊपर द्वारा आता है नीचे की साइड में, तो चार सौ तीस, चार सौ चालीस के आसपास अगर स्टॉक आता है तो वहाँ पर आप छोटी क्वांटिटी के अंदर उठा सकते हैं और बने रह सकते हैं। तो आने वाला टाइम जो शुगर कंपनीज का है वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। मार्च क्वार्टर आने वाला बहुत ही अच्छा होगा। स्ट्रॉन्ग क्वार्टर इनका हमेशा से रहता है, जैसे मैंने आपको उन्नीस का दिखाया, बीस का दिखाया, इक्कीस का दिखाया, तो काफ़ी अच्छे टारगेट्स ये आने वाले टाइम में दे सकता है। आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस करके अपनी होल्डिंग कैपेसिटी और रिस्क टेकिंग कैपेसिटी के हिसाब से इस स्टॉक को लोअर लेवल्स के ऊपर अकोमुलेट कर सकते हैं और जिन्होंने पहले से खरीद रखा है वो इसके अंदर बने रह सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।